नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
खराब मौसम और कोहरे की वजह से देश में फ्लाइट ऑपरेशन पर असर देखा जा रहा है। पिछले चार दिनों में 650 से ज्यादा फ्लाइट्स देरी से उड़ी या रद्द कर दी गई। इससे पैसेंजर्स भी नाराज दिखे। क्रू से इनके झगड़े, बहस और नाराजगी की खबरें भी मिल रही है। उधर the directorate general of civil aviation ने यात्रियों की दिक्कत देखते हुए विमान कंपनियों के लिए नई एसओपी जारी की। इसमें उड़ानें रद्द या लेट होने की स्थिति में यात्रियों के लिए उनका कम्युनिकेशन बेहतर करने पर जोर दिया है। इसमें कहा है कि फ्लाइट में तीन घंटे या उससे ज्यादा देरी होने पर एयरलाइन कंपनी उसे रद्द कर दे। पैसेंजर्स को फ्लाइट देरी की जानकारी रियल टाइम में उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। कंपनियों को फ्लाइट टिकट पर बोर्डिंग से इनकार करने, उड़ान रद्द होने या देरी के मामले में यात्रियों के अधिकारियों की जानकारी भी देनी होगी। रविवार को इंडिगो की गोवा से दिल्ली जा रही फ्लाइट पहले तो 12 घंटे देरी से उड़ी, फिर दिल्ली जाने के बजाय फ्लाइट को मुंबई डाइवर्ट कर दिया गया। घने कोहरे के चलते विमान एक घंटे बाद करीब ग्यारह बजकर दस मिनट पर मुंबई एयरपोर्ट पर उतरा। इंडिगो एयरलाइंस के मुताबिक पैसेंजर्स को मुंबई एयरपोर्ट पर उतरने को कहा गया। इससे उनका गुस्सा और बढ़ गया। पैसेंजर्स ने टर्मिनल बिल्डिंग की ओर जाने से इनकार कर दिया और विमान से उतरकर एयरक्राफ्ट पार्किंग में ही बैठ गए। इसके बाद पैसेंजर्स वहीं पर खाना खाने लगे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।